दोस्तों नमस्कार, आप सभी को अरुण भूमि पेज में स्वागत करता हूं। और मैं आप सभी को बता दूं, ये शिव मंदिर से लेकर के Naharlagun तक इतना ट्रैफिक है, इतना ट्रैफिक है। हम लोग पिछले एक घंटा आधा से यहाँ पर पापू नाला में फंसा हुआ है। और क्योंकि सभी को पता है कि आईसीआर जो कैपिटल रीजन है, फिर से तीन बजे से यहाँ पर कर्फ्यू है। तो ऐसे में लगता है कि अगर ऐसे ही ट्रैफिक रहेगा तो बहुत प्रॉब्लम होगा, क्योंकि अभी देख सकता है ट्रैफिक आने जाने वाला दोनों तरफ ट्रैफिक है। और लाइव बनाने का एक ही ये मकसद था कि जो लोग अरुण भूमि पेज को देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं, अगर ज़्यादा, अगर आपके पास ज़्यादा मतलब अर्जेंट ऐसे काम नहीं होने से Naharlagun की ओर नहीं आना है, क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। अगर आप किसी इमरजेंसी काम करने के लिए आओगे तो ट्रैफिक में <clears throat> फंस जाओगे। और क्योंकि लगभग ये तो मुझे लगता है कि एक दो बजे तक ये ट्रैफिक रहने वाला है, क्योंकि बहुत पीछे बहुत हम लोग Shiv mandir से आगे हम लोग ट्रैफिक को, मतलब वहाँ से हम लोग ट्रैफिक से गुजर कर आया है, तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। तो ऐसे में अभी मतलब आगे में पता नहीं ट्रैफिक जो वार्डन है या फिर ट्रैफिक पुलिस है, है कि नहीं पता नहीं, आ, लेकिन आपको बता दूं कि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। जिस जिस कारण से मतलब लोगों को यहाँ पर बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो ऐसे में हमको लगता है कि जो कैपिटल का जो ट्रैफिक इंचार्ज है या फिर जो ट्रैफिक जो देख रहे हैं, अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा दस पंद्रह दिन पहले कि कैपिटल एरिया में जो है ट्रैफिक जो पुलिस है या फिर जो ट्रैफिक जिसको इंचार्ज दिया गया है बहुत एक्टिव था। तो यहाँ पर शायद आगे में ट्रैफिक पुलिस होता होगा, लेकिन इसका तो मैं नहीं बोल सकता हूँ। लेकिन जहाँ तक अभी हम लोग ट्रैफिक में फंसा हुआ है तो आगे में ट्रैफिक क्लियरेंस शायद नहीं है, जिस कारण से यहाँ पर ट्रैफिक बहुत लंबा मतलब लंबी लाइनें लगी हुई है। और ये तकरीबन जो है आपका ईटानगर से जब आप आते हो तो Shiv mandir से आगे से ट्रैफिक शुरू हुआ है। और ये अभी देख रहे हैं जहाँ पर हम लोग जो सैटरडे मार्केट यहाँ पर लगता है, जो ठीक पापू नाला का यहाँ पर एक ब्रिज है, छोटा सा जो ब्रिज है, इसको हम लोग क्रॉस किया हुआ है। लेकिन हम लोग पिछले एक घंटे आधे से यहाँ पर ट्रैफिक में फंसा हुआ है। तो अरुण भूमि जो दर्शक है जो Naharlagun से भी ईटानगर आ रहे हैं, जो ईटानगर से Naharlagun की ओर जा रहे हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आपके पास अगर अर्जेंट काम नहीं है तो आप इस जो ट्रैफिक रूट को न पकड़े, क्योंकि ना पकड़े और दूसरा तो चारा तो है नहीं, इसी को पकड़ना पड़ेगा। लेकिन आपका पास अर्जेंट काम है तो आप ज़रूर स्कूटी या बाइक पर, यानी दो ऐसे दो जो दो, दो चक्का होता है उनसे आप ज़रूर जाइएगा, क्योंकि ट्रैफिक बहुत प्रॉब्लम प्रॉब्लम है यहाँ पर आप देख सकते हैं। क्योंकि हम लोग जहाँ से वीडियो बना रहा है, हम लोग हिल भी नहीं रहे यहाँ से, क्योंकि स्टेगनेंट है। मतलब पिछले हम लोग 10-15 मिनट से एक ही जगह में स्टेगनेंट मतलब एक ही जगह में खड़ा है। ट्रैफिक ना आगे ना पीछे हो रहा है। तो आने वाला भी ट्रैफिक है, उसके बाद Naharlagun की ओर जाने वाला भी ट्रैफिक आप देख सकते हैं ये ट्रैफिक को। और मैं बार बार बता दूं कि अभी जो कल से नया नया जो नियम जो है लागू हुआ था, जो तीन बजे से तीन बजे से सुबह पाँच बजे तक जो है कर्फ्यू लगातार मतलब आईसीआर रीजन में दिया गया है। इसका कारण एक ही था कि जो हमारा जो कोविड जो केसेस है बढ़ने के कारण से यहाँ पर जो कैपिटल डीसी द्वारा निर्णय ले करके उसके बाद स्टेक होल्डर के साथ और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश और ये डिजास्टर जो मैनेजमेंट एक्ट जो होता है उनके तहत यहाँ पर जो है तीन बजे से जो कर्फ्यू कर्फ्यू जो है लागू किया गया है। तो ऐसे में अभी Naharlagun ईटानगर आना जाना बहुत दिक्कत हो रहा है क्योंकि ट्रैफिक ज़्यादा है। और ये भी बता दूं कि तीन बजे तक मतलब आपको कैपिटल के अंदर घुसना या फिर यहाँ से निकलना होता है। तो ऐसे में सभी को मैं ये बता दूं कि जो कुरुंग कुमे जैसे जगह से, दापो जैसे जगह से अगर सुमो आएंगे तो मुझे लगता है कि वो यहाँ पर सही समय पर नहीं पहुँच पाएंगे। अगर पहुँचता भी है तो अगर ट्रैफिक फंसने के कारण से ये लोग कहीं फंस सकता है, तो ऐसे में दिक्कत हो सकता है उनको। जो है मैं अब जो हम लोग बार बार लास्ट टाइम भी हमने वीडियो बनाया था कि जो पुलिस डिपार्टमेंट होता है, क्योंकि सबका इंटेंशन ये नहीं होता है कि जो पुलिस जो ड्यूटी कर रहा है उसको मतलब परेशान करना, क्योंकि कभी कभी हो जाता है किसी कारण से मतलब रास्ता में किसी डिले के कारण से या फिर ब्लॉकेज के कारण से उनको लेट होना पड़ता है। तो ऐसे में ये ईटानगर ये लोग चार या जब पाँच बजे पहुंच पाता है जो दूर से आता है। तो ऐसे में जो लोग सुमो आता है या फिर जो बड़ा गाड़ी दूर दूर से आता है, जो कभी कभी मेडिकल जो इमरजेंसी पेशेंट है वो भी आता है, तो ऐसे को देखते हुए मतलब कैपिटल रीजन में जो एंट्री करने का मौका दिया जाना चाहिए। क्योंकि आ, मैं बार बार बता दूं, उनका जो इंटेंशन ये नहीं होता है कि पुलिस अधिकारी को या फिर यहाँ का जो अथॉरिटी दिए होता है उनको चैलेंज करना नहीं होता है। कभी कभी रास्ता ख़राब के वजह से, ट्रैफिक के वजह से, गाड़ी ख़राब के कारण से फंसना पड़ता है और ये ईटानगर में लेट यानी चार बजे के बाद या फिर तीन बजे के बाद यहाँ पर एंट्री लेता है। तो ऐसे में यहाँ पर कर्फ्यू लगा हुआ है तो उनको जो एंट्री करने का मौका पुलिस द्वारा नहीं दिया जाता। तो ऐसे को सही से छानबीन करते हुए, सही से पूछताछ करके अंदर एंट्री करने का मौका दिया जाना चाहिए। और अभी का समय, अभी का जो एग्जैक्ट जो सिचुएशन है उसका हालत ये है कि ट्रैफिक बहुत बड़ा है, क्योंकि आज मंडे का भी, आज सोमवार भी है, तो ये भी कारण हो सकता है कि सभी लोग अपने अपने दफ्तर में जा रहे होंगे तो ट्रैफिक में फंसा हुआ है, तो इस ये कारण भी एक कारण ये भी हो सकता है। तो ये बड़ा है क्योंकि जब भी सैटरडे संडे होने के बाद जब मंडे से जब ऑफिस काम शुरू होता है तो ट्रैफिक हमेशा ये अभी का सिर्फ नहीं, हमेशा अरुणाचल प्रदेश जो कैपिटल रीजन है हमेशा ये ट्रैफिक में ही मतलब ऐसे मुश्किलों का, दिक्कतों का सामना करना लोगों को पड़ता है। जो कम्यूटर्स होता है, जो लोग ऑफिस जाता है, उन सभी को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इस चीज़ को अगर सही सॉल्यूशन निकल जाएगा निकाला जाएगा तो सही है। और आपको ये भी बता दूं, पापुनोला से लेकर के जो बंदरदेवा तक का जो अभी हाईवे जो है शुरू होने वाला है, जो पैकेज बी सी है वो भी शुरू होने वाला है। और लगातार जो है हमारा कैपिटल रीजन का जो डीसी जो है लगातार जो इविक्शन जो ड्राइव है जो चला रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि ये काम जो है जल्दी हो जाए और बिना किसी देर करते हुए मतलब ये अगर जल्दी अगर क्लियरेंस हो जाता है तो हमारे लोगों को आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। साथ ही साथ ये भी बता दूं कि हाईवे का मैं एक जिक्र ज़रूर करूंगा, क्योंकि हाईवे जो है जब भी बारिश होता है फिर ऐसे में बहुत प्रॉब्लम होता है, हाईवे ख़राब हो जाता है। तो ऐसी चीज़ों को भी मतलब कैपिटल जो डीसी होता है, साथ ही साथ सरकार को भी, उसके बाद पीडब्ल्यूडी जो हाईवे डिपार्टमेंट ने जो ले रखा है उनको भी इस चीज़ को ध्यान देना चाहिए। लेकिन ऐसे बहुत सारा देखा, ऐसे बहुत सारा ऐसे देख, देखने को मिला है कि बहुत सारे जगहों में मतलब जब बारिश होता है तो उनका जो काम किया हुआ जो है पूरा जो है ब्लैक टॉपिंग जो है उखड़ रहा है या फिर कलवर्ट गिर रहा है। उसके बाद हाईवे में जो है पत्थर, उसके बाद बाली वगैरह बहुत बारिश के समय में आता है। तो इन चीज़ों को मतलब यहाँ का कैपिटल डीसी को भी देखना चाहिए, साथ ही साथ सरकार को भी देखना चाहिए। उसके बाद जिन्होंने ये काम को किया है, पाम जिन्होंने लिया तो उनको भी देखना चाहिए, क्योंकि जब आप काम करते हो तो उनका जो है पाँच साल का जो मेंटेनेंस का जो है रहता है वो मेंटेनेंस को आपको करना चाहिए। और सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर जो हाईवे अथॉरिटी को जाता है, क्योंकि हाईवे अथॉरिटी को यहाँ पर मॉनिटरिंग करना चाहिए कि कहाँ में काम सही हुआ है नहीं हुआ है। अगर काम गलत हुआ है तो उन चीज़ों को फिर से मतलब मेंटेनेंस करने के लिए जो भी पाम ने काम किया उसको मतलब बोलना चाहिए कि आप काम को करिए, जो मेंटेनेंस है जहाँ पर आपका गड़बड़ी हुआ है उनको सही करने के लिए बोलना चाहिए। फिलहाल अभी यहाँ से अपडेट ये है कि ईटानगर जो Naharlagun बीच में जो है ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। तो मैं सभी जो अरुण भूमि के जो लाइव दर्शक है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसे समय में अगर आप ईटानगर Naharlagun अगर जाता भी है तो ईटानगर से Naharlagun, Naharlagun से ईटानगर जाता है तो आप ज़रूर याद रखिए कि यहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा है। अगर अर्जेंट काम है तो आप ज़रूर बाइक या स्कूटी लेकर के जाइए। और ये भी बता दूं कि कल से जो है नया जो है कर्फ्यू जो लागू हुआ है तीन बजे से, तो इनको भी आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि तीन बजे के बाद आपको यहाँ पे एंट्री करने का मौका नहीं दिया जाएगा। बशर्ते कि जो मेडिकल जो इमरजेंसी जो जो कोविड जो वॉरियर है, उसके बाद जो मेडिकल इमरजेंसी होता है उनको जाने का सिर्फ मौका दिया जाएगा। इसीलिए सभी को बता दूं अभी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है। अगर दूर से भी कोई लोग आ रहे हैं या फिर अरुण भूमि को देख रहे हैं, आप ज़रूर सोच लीजिएगा कि यहाँ पर ट्रैफिक बहुत अभी समस्या है, क्योंकि अभी तकरीबन समय जो है आपका ग्यारह बज गया है, तो फिर भी अभी भी ट्रैफिक यहाँ पर लगा हुआ है। हम लोग पिछले दस मान लीजिए साढ़े नौ बजे से हम लोग ये ट्रैफिक में अभी भी खड़ा है, कहीं जाना था लेकिन यहाँ पे ट्रैफिक की वजह से हम लोग यहाँ से हिल नहीं पा रहे हैं। तो सभी दर्शकों को ये था थोड़ा सा अपडेट। हम उम्मीद करते हैं कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि जो ट्रैफिक जो चीज़ ट्रैफिक था उसको आपको दिखाने का कोशिश किया है और आप ज़रूर इस चीज़ को देखिए। दर्शकों आप बने रहिए अरुण भूमि, देखते रहिए अरुण भूमि, और आप सभी याद ज़रूर रखें क्योंकि महामारी जो है दिन ब दिन फैलता जा रहा है, इसीलिए हमेशा मास्क पहनिए, हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल कीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए सरकार द्वारा जारी किया गया एसओपी को हमेशा मेंटेन कीजिए ताकि हम सब सुरक्षित रह सकें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, जय अरुणाचल।